नमस्कार दोस्तों, technical side चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। मेरा नाम है सनी और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं आप अपने किसी भी एंड्रॉयड स्मार्टफोन में Gps Ko Kaise On Kare, या आप मतलब जीपीएस लोकेशन को आप गूगल मैप वगैरह जो भी होता है, मेन चीज़ Gps Ko Kaise On करना है, कहाँ से आपको पता लगाना है कि जीपीएस कहाँ पे है, कैसे आपको उसे ऑन करना है, सेट करना है, वही मैं आज के इस वीडियो में पूरा कंप्लीट प्रोसेस आपको बताने वाला हूं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करता हूं, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना, ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो उन सबकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक मिलती रहे। तो चलते हैं हम वीडियो की तरफ शुरू करते हैं। तो देखिए, आपके पास किसी भी कंपनी का अगर कोई स्मार्टफोन है और आप उसमें Gps On करना चाहते हैं तो उसके लिए सबसे पहले आपको फ़ोन को ऊपर से नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। और यहाँ पे एक दो तरीका मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहला तरीका, यहाँ पे जब नेविगेशन बार में ऊपर से नीचे जब स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे नेविगेशन बार में एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा लोकेशन का। हो सकता है आपके फ़ोन में वो जीपीएस का ऑप्शन हो, बट ज़्यादातर फ़ोन में लोकेशन का ऑप्शन होता है। जब हम इसको प्रेस करेंगे तो यहाँ पे देखिए लोकेशन ऑन हो चुका है, यानी कि जो मेरा जीपीएस है वो इस टाइम इनेबल हो चुका है। और इसको ऑफ करना है कैसे है, बस एक बार टैप कर दो, ये यहाँ पे जो ब्लू कलर है वो हट जाएगा, वाइट हो जाएगा, इसका मतलब ये ऑफ हो चुका है। अब जीपीएस के अंदर अगर कुछ इसे मेन फीचर्स में अगर जाना है तो इसमें लॉन्ग प्रेस करना है। लॉन्ग प्रेस करने के बाद यहाँ पे देखिए आपके पास लिख के आ रहा है यूज़ लोकेशन, यानी कि आप लोकेशन यूज़ करिए इसको इनेबल करने के बाद। और जैसे ही मैं इसे इनेबल करता हूँ तो यहाँ पे देखिए मेरे पास जो लोकेशन है वो किस किस एप्लीकेशन में आ रहा है वो यहाँ पे आ चुका है, ठीक है। यानी कि जो मेरा जीपीएस लोकेशन है वो instagram पे है, Facebook में है, गूगल में है, यूसी ब्राउज़र में है, क्रोम में है, Flipkart, Kindle, insure, GPS, sorry GPay, camera, Google search and maps. तो इन सारे एप्लीकेशन में आपका जीपीएस यूज़ होता है, यहाँ से आप पता लगा सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है सबसे नीचे ऐप लोकेशन परमिशंस, यानी कि जो एप्लीकेशन है वो क्या-क्या परमिशन आपने यहाँ पे दिया है और क्या-क्या नहीं, वो यहाँ पे लिखा हुआ है। यानी कि वेदर और गूगल को आपने अलाउ किया हुआ है गूगल लोकेशन का, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपने यहाँ से जीपीएस को इनेबल कर सकते हैं और जिस एप्लीकेशन पर आपको जीपीएस लगाना है उस बारी बारी एप्लीकेशन को आप यहाँ से चेक कर सकते हैं कि ये सारे एप्लीकेशन आपके जीपीएस ऑन है इसमें, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आज की इस वीडियो से आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और इसी तरह की वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।